हाय फ्रेंड्स, अधिकतर इन्वेस्टर्स जो अपने आप को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर कहते हैं वो एक्चुअली में शॉर्ट टर्म लॉसेस बुक करते हैं और उन्हें पता भी नहीं होता कि कौन सी छोटी-छोटी गलतियों की वजह से वो फायदे की बजाय अपना नुकसान कर बैठते हैं। दोस्तों, अगर आपकी भी ऐसी ही एक कहानी है और आप भी यही सोचते हैं कि जहां पैसा लगाता हूं वहीं पे फंस जाता है, वहीं पे लॉसेस होते हैं, तो आप अकेले नहीं हैं। और आज की इस वीडियो में हम किसी एनालिसिस पे बात नहीं कर रहे, बल्कि आज एक बहुत ही स्पेशल, बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही लाइफ चेंजिंग वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज मैं बात करूंगा छह ऐसे तरीकों की जिनकी वजह से, जिनकी पर काम करने की वजह से आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ सकती है, लॉन्ग टर्म लॉसेस घट सकते हैं और आप एक मल्टीबैगर रिटर्न कमाने वाले लॉन्ग टर्म portfolio को क्रिएट कर सकते हैं। सो दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, काफी इंसाइटफुल है और एजुकेशनल है, ठीक है, इसलिए आपको पूरा देखना चाहिए क्योंकि ये नॉलेज आपको बहुत कम जगह पर मिलेगी। So let's begin today's very special, very powerful and very useful video on Sagarnomics. So दोस्तों, आज हम बात करेंगे सिक्स पॉइंट्स की, जिससे कि आपको ये पता पड़ेगा कि लॉन्ग टर्म में आपको सोचना कैसे एज एन इन्वेस्टर और आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। सो, इससे पहले कि आगे बढ़े, सबसे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपको सबको लाइक करना है दोस्तों, और मुझे बहुत सारे लोग लिख के भी बताते हैं, thank you very much for that. और दूसरी बात, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑन कीजिए, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं उनको मेरी दोबारा वीडियो मिलेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि वो कौन से पॉइंट्स है जिन पे आज हम लोग बात करने वाले हैं। सो दोस्तों देखिए, यहां पर आपकी स्क्रीन पर पॉइंट यह है कि अगर आपका क्वेश्चन है कि भाई लॉस्ट Money इन मार्केट्स, यहां पर मार्केट में अगर आपके पास में लॉसेस हुए हैं पिछले कुछ दिनों में, जबकि मार्केट आपको पता है वापस से रफ्तार पकड़ लिया क्योंकि बीजेपी की विक्ट्री हो गई, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट और बिजनेस आउटलुक इंडिया का था ही अच्छा। अब हमें आगे ऐसी गलती ना करें तो क्या करना चाहिए? पहली चीज, ये छह चीजें ध्यान रखिए दोस्तों, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। नंबर वन, नंबर वन क्या है? Focus on macros. अब अधिकतर इस चीज के बारे में बात करें तो मैक्रोज मतलब जो बड़ी पिक्चर है वो कैसे, इकोनॉमी क्या कर रही है, वर्ल्ड वाइड नॉलेज इंफॉर्मेशन क्या चल रही है, या कोई भी डेवलपमेंट्स क्या हो रहे हैं, पॉलिटिकल इकोनॉमिकल सिनेरियो कैसा है, फ्यूल प्राइसेस कहां जा रही है, क्योंकि हमारे लिए ग्रोथ ड्राइवर्स यही है। दूसरी बात, आरबीआई का जो इन्फ्लेशन डेटा है वो क्या है, ये जो बड़ी इकोनॉमी को चेंज करने वाली न्यूज है उन पर आपकी नजर जरूर रहनी चाहिए। तो पहली चीज तो हुई ये। दूसरी चीज जो मैं आपको कहने वाला हूं वो है दोस्तों कि रेटिंग एजेंसीज की बातों को इग्नोर करना। हालांकि इस पॉइंट पे हम बात करें, लेकिन सबसे पहले इसमें देखिए कि मैक्रोज में आपको और क्या चीज ध्यान रखनी चाहिए, ये भी एक बार देख लेते हैं। मैक्रो का मतलब बड़े टर्म पे सोचने वाली चीजें। अब इसमें क्या क्या है देखिए, पहली चीज है कि आपने देखा होगा यहां एक आर्टिफिशियल पैनिक क्रिएट किया गया था एफआईएस के द्वारा पिछले समय में। और एफआईएस करते क्या है बेसिकली कि ये मौका परस्त लोग हैं, इनको सिर्फ एक ही काम होता है कि भाई लोगों को डराओ और उसके बाद में इनको पैनिक में डाल दो और सारे मार्केट को गिरा दो, और जब मार्केट बुरी तरह से गिर जाए, लोग पैसा लूज कर जाए, तब आकर के अपना परचेजिंग करना शुरू करो, बाइंग करना शुरू करो, प्रॉफिट कमाओ, प्रॉफिट कमा करके उसको आर्टिफिशियली हाई कर दो, मार्केट को बुलिश कर दो उसको। और जब वो बहुत ज्यादा बुलिश हो जाएगा तो उसके बाद में सब लोग कहेंगे वो फोमो के तहत, फोमो होता है ना, फियर ऑफ मिसिंग आउट, तो अरे सामने वाले ने ये शेयर खरीद लिया, मैंने ये शेयर नहीं खरीदा, इस सोच के जरिए हाई प्राइस पर भी शेयर खरीदें और उसके बाद में एफआईआई जब देखेंगे कि हाँ यार अच्छा पैसा बन चुका है, एकदम से पैनिक सेलिंग करें और बाहर निकल जाए। यही कहानी है पूरे मार्केट की पिछले 30 साल 40 साल से, तो मेरे को 20 साल से तो मैं अच्छे से देख रहा हूं इसको, ठीक है। तो अब बात ये करते हैं इसके अंदर कि आर्टिफिशियल पैनिक जो है उससे बचना बहुत जरूरी है। अगर आप स्ट्रॉन्ग, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज के अंदर एनालिसिस करके इन्वेस्ट करते हैं तो फिर क्या दिक्कत है आपको, फिर ये गिरने दो जिनको गिरना है। अरे वॉरेन बफेट साहब तो ये भी कहते हैं कि 50% तक stocks गिर चुके थे उनके, कितने 50% तक उनके शेयर की प्राइस गिर चुकी थी। किसकी बात कर रहा हूं, बर्कशायर हैथवे की, तो भी उन्होंने अपनी सेलिंग नहीं की। क्यों? क्योंकि उन्होंने कहा मेरा लॉस जो है वो पेपर लॉस है, ये बुक नहीं हुआ है। The moment I sell it I book it and make it permanent, make it real. So वो अपने को नहीं करना है। तो एक चीज क्या हो गई अपनी कि एफआईआईज के द्वारा जो पैनिक सेलिंग की जाती है उससे बचना है। क्यों? क्योंकि ये ना, अब मैं आपको सच्ची बात बताऊं, सच्ची बात यह है कि इन एफआईआईज ने ऐसा करके एक बहुत बड़ी महंगी मूर्खता कर दी है। महंगी मूर्खता कैसे कर दी है? पिछले कुछ समय में इन्होंने करीब 1 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा मार्केट से निकाले, स्टॉक मार्केट 10% से ज्यादा नीचे हो गया कुल मिलाकर के। लेकिन इन मूर्खों को ये पता नहीं है कि इंडिया के अंदर एफआई जो हमारे खुद के इन्वेस्टर्स हैं उनकी एसआईपी बुक जो म्यूचुअल फंड से इन्वेस्ट करते हैं 15,000 करोड़ रुपए पर मंथ से बढ़कर के 25,000 करोड़ रुपए पर मंथ क्रॉस कर चुकी है। इसका मतलब अगर फॉरेनर्स बेचेंगे तो इंडियंस खरीदेंगे, और ये कैसी बात है? ये अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि हमारे देश के बिजनेस का कंट्रोल किसके हाथ में बढ़ रहा है? हमारे देश के लोगों के हाथ में। वो ईस्ट इंडिया कंपनी वाला पता है ना आपको कहानी, वहां पर सारा जो कंट्रोल था वो विदेशियों के हाथ में था। यहां पर अगर मार्केट में स्टेक सेलिंग हो रही है एफआईएस की तरफ से, तो डीआईआईएस की तरफ से सेलिंग जो बाइंग है वो ये बढ़ने का फायदा ये है कि इंडिया का बिजनेस इंडिया के कंट्रोल में, ये एक अच्छी बात है। और दूसरी बात, अब जब ये वापस लौट करके आ रहे हैं ना तो इनको महंगे में मिलेगा माल, ये भी मान के चलिए। नेक्स्ट से आप बात करते हैं तो एफआईएस की जो पैनिक सेलिंग है ना उससे आपको घबराने की ज्यादा जरूरत नहीं है। आगे के लिए हमेशा ये पॉइंट बना लीजिए। नेक्स्ट है आगे, अब यहां से क्या, यहां से ये है कि देखिए दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गवर्नमेंट की जो कैपेक्स है ना वो अभी तक हुई नहीं है। आपने देखा होगा निर्मला सीतारमण जी ने जो अपनी वित्त मंत्री है उन्होंने कहा था कि करीब करीब 11 लाख करोड़ रुपए, कितने जी, 11 लाख करोड़ रुपए के आसपास में ये हमें इस साल के अंदर जो है केपेक्स होना था, गवर्नमेंट का केपेक्स। गवर्नमेंट का केपेक्स क्या होता है? रोड बनाना, और ब्रिज बनाना और ये सारी चीजें, ये होने वाला था, लेकिन इसका अधिकतर हिस्सा अभी तक किया ही नहीं है। तो अब मिनिस्ट्री के ऊपर ये प्रेशर है कि भाई ये केपेक्स तो करना है, तो अब ये कब करेंगे? ये करेंगे सेकंड हाफ में, एच टू में। एफ एच टू में मतलब जो अभी चल रहा है, अभी से लेके मार्च के बीच में काफी कुछ केपेक्स होने के चांसेस हैं, क्योंकि वो पैसा अलॉट हो चुका है तो वो केपेक्स तो करना पड़ेगा इनको, ठीक है। नेक्स्ट, अब इनका इसका असर क्या होगा? अगर केपेक्स करती है गवर्नमेंट तो उसका असर क्या होगा? उसका असर ये होगा कि प्राइवेट केपेक्स ऑलरेडी पिकअप हो चुका है, यानी ग्यारह लाख दस लाख करोड़ के आसपास का केपेक्स प्राइवेट साइड से आ चुका है, ठीक है, और इतना ही लगभग इनको गवर्नमेंट को करना है। तो फायदा क्या होगा? केपेक्स का मतलब होता है पैसा डालना, ठीक है जी, नए प्रोजेक्ट्स के अंदर पैसा डालना, that is capex, capital capital expenditure. तो ये कहां कहां जाएगा? अब सबसे पहले जब कोई प्रोजेक्ट शुरू होता है तो उसका जो पैसा है ना वो कहां जाता है, कहां से डिस्ट्रीब्यूट होता है? ये होता है बैंक से। तो जो भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स है आपको उनको आने वाले टाइम में अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। सेकंड चीज, इसी तरह से जो पब्लिक सेक्टर कंपनीज है जो काफी टाइम से ठंडी पड़ी हुई है, आपको पता है कौन कौन सी, आप सब जानते हो आईआरएफसी, इरेडा और ये इस टाइप के जितने भी कंपनीज हैं, इन सबको केपेक्स इनके थ्रू होके निकलेगा। आज अगर कोई रेलवे का प्रोजेक्ट शुरू करना है तो उनको आईआरएफसी के थ्रू ही होना जाना पड़ेगा, वो पैसा उधर से ही जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट ने बनाया उसको इसीलिए है। तो ये जैसे ही केपेक्स साइकिल शुरू होगा तो आपको इसमें पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलेगा। और ये जो एक आ, खराब आदत अपनी पड़ी हुई है ना कि सर ये शेयर का नाम बता दो और इसके अंदर इतना प्रॉफिट होगा इतना नहीं होगा, ये सब फालतू बातें हैं, कुछ नहीं होता ऐसा। और दुनिया में कोई भी, दुनिया का कोई भी इन्वेस्टर, कोई भी एक्सपर्ट आपको ये नहीं बता सकता कि कल की तारीख में स्टॉक मार्केट में फलाना शेयर कितने प्राइस पैसे पे खुलेगा और कितने पे क्लोज होगा। No one can tell that. तो आप इस चक्कर में पड़ी क्यों रहे हो? ऐसा गेम ही क्यों खेलना जिसके अंदर हारने की उम्मीद हो? तो बेटर है लॉन्ग टर्म गेम खेलिए, आप हमेशा जीतने के लिए ही कोशिश करिए। चलिए अब बात करते हैं, तो गोइंग फॉरवर्ड बैंक्स और पीएसयू में आपको देखने को मिल सकता है मूवमेंट। नेक्स्ट अंडरवैल्यूड सेक्टर कौन सा? आईटी। अब आईटी काफी लंबे समय से अंडरवैल्यूड चल रहा है, लेकिन इसमें मैं आपको कहूंगा जो लार्ज कैप आईटी है वो ज्यादा मैं इसको लेकर के इंटरेस्टेड नहीं हूं। मिड कैप आईटी कंपनीज में बहुत अच्छे अच्छे मौके मिल सकते हैं और ग्रोथ के चांसेस यहां से ज्यादा आने के चांसेस दिख रहे हैं। तीसरी जो चीज है वो है आपकी कौन सा सेक्टर, वो है आपका real estate sector, real estate sector and hospitality sector. अब ये क्यों? वो ये इसलिए क्योंकि दोस्तों केपेक्स साइकिल जो होगी ना उसका फायदा किसमें मिलेगा? किसी भी तरीके का जो कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज है वो बढ़ेंगी। जब वो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज बढ़ेंगी तो ऑब्वियसली जो रियल एस्टेट डेवलपमेंट है उस पर उसका फायदा मिलेगा। अच्छा, इसमें आपने ध्यान हो ध्यान हो तो वो पीएम आवास योजना और इस टाइप के जो जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उन सब में कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज होगी और उसकी वजह से आपको रियल एस्टेट सेक्टर की कंपनीज के अंदर एक आने वाले दिनों में रिबाउंड देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट, अब आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बताऊं, वो है हॉस्पिटैलिटी। अब हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है सीधे से होटल्स, ये मान के चलिए।
तो होटल्स जो है खासतौर पे जैसे मान लीजिए आप इंडिया होटल्स ले लीजिए, आईटीसी ले लीजिए, कोई से भी ले लीजिए, जो बड़ी चेन ऑफ होटल्स है उसमें एक फायदा क्या है, ये चल रही है एसेट राइट मॉडल पर। एसेट लाइट मॉडल नहीं, एसेट राइट मॉडल। राइट मतलब आर आई जी एस टी वाला। राइट मॉडल का मतलब ये है कि ये कंपनीज, अब पहले क्या था इनका, पहले दोस्तों ये होता था कि ये सारी की सारी कंपनी चाहती थी कि भाई हम लोग क्योंकि होटल कंपनीज है तो हम क्या करते हैं कि जमीन खरीदो, होटल बनाओ, होटल बनाओ, उसके एडवर्टाइजिंग करो और उसके बाद में जब गेस्ट आएंगे उसके अंदर तो उससे उनका पैसा शुरू होगा आना, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, एसेट राइट मॉडल क्या है, वो ये है कि जो लोकल लेवल पे जो रियल एस्टेट बिल्डर्स हैं उनको कहो कि होटल्स बनाए, उनसे होटल्स उन्हीं की जमीन पे उन्हीं को के पैसे से उन्हीं की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट से बनाओ, खुद का ले जाकर के वहां पे फ्रेंचाइज मॉडल के थ्रू वहां पर बोर्ड लगाओ और खुद की ही प्रोसेसिंग करो, वहां पे जो ब्रांडिंग वगैरह सारी होनी है, मार्केटिंग होनी है, कस्टमर्स को लाना है, वो सारा खुद के हाथ में रखो। तो उससे क्या होगा, इनका जो जमीन खरीदने का या कंस्ट्रक्शन का पैसा है वो बच जाएगा। उसकी वजह से क्या होगा, इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाएगी। कौन कौन सी कर रही है ऐसी कंपनीज? आईटीसी कर रही है, इंडियन होटल्स कर रही है, और भी बहुत सारी होटल कंपनीज ऐसा मॉडल में चल रही है। ऑब्वियसली इसका फायदा मिलेगा। नेक्स्ट चीज ये होती है कॉर्पोरेट मूवमेंट। अभी आपने देखा होगा, अभी तो इंडिया के लोग ट्रेवल करते हैं इंडिविजुअली, लेकिन जैसे जैसे GCCs, global capacity centres India में खुल रहे हैं, then you will be seeing that the all the people from across the globe would be coming here for business meetings. Obviously hotel industry is going to rise. Next बात करते हैं हम लोग इसके बाद में जो अगली जो चीज है जिस पे आपका ध्यान रहना चाहिए वो है हमेशा नजर रखिए अपनी search for undervalued stocks in such market. बहुत डिस्काउंट सेल पे stocks मौजूद है, आप थोड़ा सा सर्च करेंगे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर ये चीज रही। नेक्स्ट पॉइंट जो मैं आपको ध्यान दिलाना चाहता हूं वो ये है कि हमेशा ध्यान रखिए रेटिंग एजेंसीज की जो फालतू की बातें हैं ना, नेवर फोकस ऑन that. अभी आपको पता है बहुत सारे लोग तो गैस करने में लगे रहते हैं, गैस, गैसिंग द थिंग, अगला इन्फोसिस कौन सा, क्यों करना गैस, अच्छी कंपनीज को पकड़ो, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करो एंड डोंट वरी अबाउट क्या गैस करना। ये जो रेटिंग एजेंसीज है, अब ये बताइए कि कितने लोगों का गैस सही हुआ है आज तक, कितनी बार आईएमएफ ने सही प्रेडिक्शन दी है, कितनी बार फिच ने, स्टैंडर्ड एंड पुअर ने, इन्होंने सही प्रेडिक्शन दिए। तो this is a game which they, these experts can't win, तो why do you want to win that, ठीक है। यहां देखिए अभी ये, और इनका काम क्या है, इनको मार्केट के अंदर खबर चलानी पड़ती है क्योंकि भाई इनका तो धंधा ही यही है। तो अभी ये लेटेस्ट न्यूज आई है एस एंड पी ग्लोबल की तरफ से, जिसने कहा है कि इंडिया जीडीपी ग्रोथ एट 6.8% 2024-25। ये मान करके मुझे बताइए, कमेंट में लिख करके बताइए, क्या आपको लगता है एग्जैक्ट 6.8% ही होने वाली है रेट रियलिटी में? अगर ये इतने बड़े एक्सपर्ट है तो होनी चाहिए ना, नहीं होगी, देन लीव दैट नॉनसेंस। आप सिर्फ इसका रैशनल जरूर पढ़ सकते हैं कि भाई हाँ ये क्यों कह रहे हैं, बस इतना सा पढ़ लीजिए, बाकी इनकी बातें कितनी बार सच हुई है ये आप भी जानते हैं, ये भी एग्जिट पोल वालों की जैसे ही है। नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट है दैट इज हमेशा always keep an eye on fundamentally strong companies. इनको धीरे धीरे करके अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करते जाना जरूरी है, ठीक है। सो अपने चैनल के ऊपर आपको पता ही है कितना सारा एनालिसिस वगैरह होता है, then there would be so many companies which are fundamentally strong, तो उनको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करिए, portfolio में ऐड मत करिए। पहले पहले वॉच लिस्ट में ऐड, उसके बाद में धीरे धीरे स्टडी करने के बाद portfolio में ऐड, ठीक है। And last and most important thing कि भाई ये हमेशा ध्यान के रखे चलिए, ये 5000 ईयर ओल्ड जो वैदिक साइंस है that always works and it is phenomenally powerful, which is called vastu science shastra, ठीक है, वास्तु एंड एस्ट्रोलॉजी। और आपको मैं बता दूं कि I am a third generation astro vastu expert, और उसके बारे में कभी बाद में बात करेंगे। stocks तो खिलौने हैं। चलिए अब बात करते हैं कीप नॉर्थ ईस्ट क्लीन। अपने घर के सेंटर में खड़े होइए, ये मान लीजिए आपका घर है, आप इसके यहाँ सेंटर में खड़े होइए, मोबाइल के कंपास लीजिए अपने हाथ में, कंपास को ओपन करिए और मान लीजिए ये एरिया आपका है नॉर्थ ईस्ट। तो भैया यहाँ देख लीजिए कोई गंदगी सामान ना पड़ी हो, टूटा फूटा खराब सामान ना पड़ा हो, इसको हमेशा साफ रखिए, तो दिमाग से कंफ्यूजन हमेशा साफ रहेगा। Try it and hundred percent result will be there within two weeks, you will realise it कि कितनी पावरफुली काम करती है। नेक्स्ट, अगर पैसे फंसते हैं आपके, देन साउथ ईस्ट में देखिए कि यहाँ पर कोई क्लटर ना हो। क्लटर का मतलब वही कबाड़ वगैरह कुछ पड़ा ना हो, इसको भी क्लीन रखें। और यहाँ पर थोड़ा सा कोई ना कोई घी का दीपक जलाएं या फिर कोई ना कोई Red कलर का आइटम जरूर आप यहाँ पर रखें। ब्लू कलर का आइटम नॉर्थ ईस्ट में, Red कलर का आइटम साउथ ईस्ट में। बस ये छोटी मोटी चीजें कर लीजिए, आप देखिएगा कि आपको प्रॉफिटेबिलिटी ऑटोमेटिकली धीरे धीरे बढ़ती हुई नजर आएगी। और हम लोग stocks पे एनालिसिस पे बात करते रहते हैं, लेकिन वो बेसिक चीजें भूल जाते हैं जिनकी वजह से हमारी लाइफ में overall profitability and happiness and prosperity पे असर पड़ता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस जरा लीक से हट करके वीडियो मैंने बनाया था, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस थे इसलिए, सो उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो दोस्तों लाइक जरूर करिए वीडियो को, और आ, ऐसे वीडियोस आपको फ्यूचर में और चाहिए क्या वो जरूर मुझे बताइएगा, और आपका कोई क्वेश्चन है पर्टिकुलरली तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।